मध्य प्रदेश में अभी तो बहुत ज़्यादा बरसात होगी। किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त रामलाल धाकड़ और स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम 29 और 30 जून के मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, इस समय पर मध्य प्रदेश में तेज बारिश का दौर चल रहा है, क्योंकि पिछले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश के अधिकतर क्षेत्रों में जोरदार बरसात हुई है। लेकिन अभी भी मध्य प्रदेश में यह बारिश कम पड़ने वाली नहीं है, क्योंकि मौसम विभाग के अनुसार 29 और 30 जून के दौरान भी मध्य प्रदेश में तेज बारिश का दौर लगातार जारी रहेगा। तो क्या है मौसम विभाग का नया अपडेट, इस वीडियो में हम आगे विस्तार से एक एक जिलों के मौसम के बारे में बात करेंगे। तो इसके लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास आए घंटे के निशान को जरूर दबा देना, ताकि हम जैसे ही नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन भी आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर प्रदेश के आगे के मौसम अपडेट के बारे में बात करें तो आपको वीडियो स्क्रीन पर 29 जून की वेदर रिपोर्ट दिखाई दे रही है, जिसमें आप देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश के अधिकतर क्षेत्रों के ऊपर पीला, हरा और नीला रंग दिखाई दे रहा है, जिसका मतलब ये है कि 29 जून के दौरान मध्य प्रदेश के अधिकतर क्षेत्रों में तेज बरसात होने की संभावना बन रही है। अगर जिलों के अनुसार बात करें तो नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, धार, झाबुआ, अलीराजपुर, इंदौर, देवास, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, बुरहानपुर इन जिलों में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम तो कुछ स्थानों पर तेज बरसात हो सकती है। इसके अलावा आगरमालवा, शाजापुर, भोपाल, रायसेन, राजगढ़, सीहोर, विदिशा, हरदा, नर्मदापुरम, बैतूल इन जिलों में भी ठीक ठाक बारिश होने की संभावना है तथा उत्तरी जिलों में भी अच्छी बरसात होगी तथा पूर्वी जिलों निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, सिवनी, छिंदवाड़ा, जबलपुर और नरसिंहपुर इन जिलों में भी अधिकतर स्थानों पर तेज बरसात होने की संभावना बन रही है। इसके आगे बात करें तो किसान भाइयों, 30 जून के दौरान भी मध्य प्रदेश में बारिश की गतिविधियां लगभग इसी प्रकार से जारी रहेगी और 30 जून के दौरान भी प्रदेश के ज़्यादातर क्षेत्रों में बरसात होगी, जिनमें मुख्य रूप से भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, नीमच, मंदसौर, आगरमालवा, शाजापुर, धार, झाबुआ, अलीराजपुर, इंदौर, उज्जैन, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, बुरहानपुर इन जिलों में तेज बारिश होने की संभावना है, जबकि प्रदेश के पूर्वी जिलों पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, सिवनी, छिंदवाड़ा, जबलपुर, नरसिंहपुर इन जिलों में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम तो कुछ स्थानों पर तेज बरसात हो सकती है। तो अगर ओवरऑल मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करें तो उनतीस और 30 जून के दौरान मध्य प्रदेश में बारिश की गतिविधियां लगभग इसी प्रकार से जारी रहेगी, लेकिन 1-2 जून से मध्य प्रदेश में बारिश की गतिविधियां कम पड़ जाएगी। उसकी बात हम अगले वीडियो में ज़रूर करेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।